दोस्तों नमस्कार दोस्तों हम जितनी भी सब्जियां खाते हैं आज कल सभी सब्जियां पैस्ट्रिसाइड से बरी होती है और फर्टिलाइजर इसके अंदर बहुत ज्यादा मात्रा में डॉह डाला जाता है और यहां तक कि कुछ लोग ऐसे होते हैं इन में इंजेक्शन लगाने से जो शाम को इतनी सी चीज होती है वो बहुत लंबी बढ़ जाती है जैसे कखड़ी में लगाते हैं कदू में लगाते हैं यह इंजेक्शन लगाते हैं बहुत सी चीजों में उससे फल भी बहुत ज्यादा मिलेंगे इनको और रात-रात में बहुत बड़े-बड़े फल हो जाते हैं तो हमें केमिकल से बरपूर जो अरी सब्जिया मिल रही है और जो हमारे सरीर में नुक्सान पहुंचा रही है उससे बचने के लिए मैं आपको दो ब्यंकर ताकत वाली डालें बता रहा हूँ जो डाल आप खाओगे तो ये मानिए कि आपको बादाम से भी ज़्यादा असर करेगी और आप इस केमिकल बरी सब्जियों से दूर रहोगे तो आपको बहुत ज़्यादा फाइदा होगा आप बीमारियों से बचे जाओगे तो आपको मैं दो डालें बता रहा हूँ इससे पहले कि जो नए आदमी आप मेरे चैनल को देख रहे हैं मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सिक्राइब कर लें वहिया और उसके बादे में पास में बेल आइकन है उसको भी दबा देवे तो दोस्तों आपको पहली डाल बता रहा हूँ वह है कुल्थी की डाल आब बाजार में जाईए आप को मैसूर की डाल के तरह ही मिलेगी कुल्थी की डाल आप बाजार से मांग लेंग जीएगा बहुत ब्यंकर ताकत होती है इसको और इसका इंग्लिश में नाम है होर्स ग्राम होर्स का मतलब गोड़ा ग्राम का मतलब चना गोड़े को जितना असर चना करता है उतना ही असर आदमी के लिए ये दाल करती है ये दाल गोड़े को भी खिलाई जाती है गोड़ा कितना फूर्तीला होता है और हम किसी भी शक्ति को मापते हैं तो हमें और श्पावर में ही मापनी पड़ती है तो उस गोड़े की ताकत की तरह हमें ताकत देगी ऐसी मैं आपको इदाल बता रहा हूं कुलती की दाल तो ये कुलती की दाल हमारे जैसे ही सरीर में जाएगी बेड़ कॉलेस्टोल जिसको LDL बोलते हैं न बेड़ कॉलेस्टोल को ये खतम कर देगी हर्ट के रोगों को बिल्कुल खतम करेगी इसके साथ यह sugar level को भी control कर देगी, जिसको मदू में कहते हैं, sugar level को भी यह control कर देगी. आपके बवासीर है, इसको भी यह control करेगी क्योंकि कबज नाश कर देगी, कबज को दूर करेगी तो बवासीर अपने आप दूर हो जाएगी. और कुल्थी का आपको एक सबसे बड़ा प्रयोग बताता हूं बहुत से वैद लोग बताते हैं डॉक्टर भी बताते हैं कि कुल्थी की दाल खाईए किसलिए गुर्दे के अंदर आपके अगर 7-8 mm की भी पत्री है आप कुल्थी की दाल कुछ दिन खाईए चुटकियों में आपकी पत्री गायब हो जाएगी तो ये सब कुल्थी की दाल खाने के भाइदे होंगे बरपूर मात्रा में इसमें प्रोटीन होता है केल्सियम होता है कार्बो हाइडरेट होता है बहुत से अन्ये इसके अंदर ताकत वाली चीजें होती है और जोडों के इसी लिए ये ज आम बान होती है जोडों के दर्द को भी ये बगाती है गठिया को दूर करती है तो ये दाल आपको खाना है ज्यादा नहीं तो कम से कम आफते में दो या तीन वार इस दाल को आप जरूर खाएं और बीमारियों से बच जाएं खाने का तरीका भी मैं बता रहा हूं तब तक में दो परकार की मिलती है एक तो छिलका उतारी हुई दाल मिलती है और एक छिलके सहित दाल मिलती है अच्छा तो ये रहेगा कि छिलके सहित जो आरी दाल होती है उसको हम लेंगे और खाएंगे तो ये दाल भी ब्यंकर ताकत वाली है और इतनी जल्दी पस्ती है कि कितना बड़ा से बड़ा मरीज हो डॉक्टर उसको मुंग की डाल बताते हैं बाकी सब डालों को दूर कर देते हैं वो कहते हैं कि इसको मुंग की डाल दो दलिया दो तो मुंग की डाल जरूर बताते हैं डॉक्टर तो ये मुंग की डाल में बहुत ज़्यादा ताकत होती है इसको अब भी आप बनेए खाइए बहुत टेस्टी होती है यह खाने में लोग पालक मिला के भी खाते हैं आइरन की मात्रा इस Ici पालक में ऌती है तो बहुता हमें अगुए तो बर करते है आप इसको अवगते में दो या तीनають वार जरूर खाओ यह अब इसको क्या करना है हमें कितनी मात्रा में लेनी है ज्यादा भी नहीं लेनी कम भी नहीं लेनी है टी स्पून जो होता है उससे दो चमच हम एक आदमी के लिए दाल ले सकते हैं दो चमच एक बार में दो चमच हम लेकर उसकी दाल बनाएंगे तो हमारे शरीर में ये ब्यंकर लाब करेगी बहुत जादा लाब करेगी तो आपको मैंने दो दाले मताई है आप दाल खाना सीख लेंगे और सबजीयों को दूर करते जाएंगे तो मेरी मानिया आप आदी बीमारियों से स्वता ही दूर हो जाएंगे आप आज मांके देखना मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैहिंग जैबारत